एलो फ्रेंड्स, वेलकम तू माई चैनल, गया वीडियो माँ जेम तमें जोयू, एमा हाई कोड द्वारा 31 मेन रोज ओडर आपवाम आवे होतु। जेम जूना वीडियो माँ आपने वाद करी के एमा हाई कोड द्वारा मिस्टर निखिल चा जे बार काउंचल अफ इंडिया वाती केस लड़ी रहा चे। जारडी लो कॉलेज वडवान, स्रीमती SS अजमेरा मिन्सिपल लो कॉलेज, सेट V.S. लो कॉलेज उन्जा थू चार्ज प्रिंसिपल अर्विंद कुमार पतेल, 4 लो कॉलेज हिमत नगर, 5 श्री N.S. पतेल लो कॉलेज छे। मित्रो, गया वीडियो माँ जाम तमें जोय। एम हाईकोट द्वारा बार काउंचल ओफ इंडिया ने अल्टिमेटम अपवा मावियोतु। अने तेमने पंदर जून सुधी माँ रिपोर्ट सब्मिट करवानू कहवा मावियोतु। पर मित्रो आ पांच नवी कॉलेजिस द्वारा हाईकोट माँ फरी बार काउंचल ओफ इंडिया सामें अर्जी करवा मावी छे। तेमने आजे हाईकोट माँ आ मेटर हीरिंग पर जेमाँ आजे गुजरात हाईकोट माँ मिस्टर सुधिय नानावटी द्वारा एव कहवा मावियो कि जे पिटिशनर्स छे एक ग्रांटीन एड लो कॉलेजिस छे अने फेब्रुरुरी बेएजार तेवीस पहला बार काउंचल ओफ इंडिया अंडर दी एड़ोकेट्स एक 1961 सेक्षन 26 ना रूल नंबर 14 जे एक स्टेचुटरी रूल छे आ रूल 2008 मा बनावामा आवे होतो ए प्रमाणे कोईपन लो कॉलेजिस या लो उनिवर्सिटी जेमनी पासे बार काउंचल ओफ इंडिया नू रेकर्गिनिशन नहीं होई ते लो एज्यूकेशन नथी आपी सक आ रूल ने चैलेंज करवामा आवे होतो और तेमा सुप्रेम कोट नी फाइव जेजिस नी कॉंस्टुटूटूटूशनल ब्यांच द्वारा फेब्रूरी 2023 पहला एवु जेजमेंट आपवामा आवे होतो कि जारे स्टूडन्स एन्रोल थाई जाये छे तेना पछी बार क एजुकेशन आपवाना परपस थी कोई रूल बनावानो कोई पावर न थी हमें 11 फेबूरी 2023 ना रोज सुप्रम कोट नी कॉंस्टूटूटूटूटूटूटूटूशनल ब्यांच द्वारा जेजमेंट आपवामा आवे होतो कि अंडर दी एड़ोकेट्स एक्ट एट आपवा माटेना परपस थी स्टेचूटरी रूल बनाववानों बार काउंसल अफ इंडिया नो अधिकार छे अने इवो कहवामा आवे हो कि जेपन स्टूडंट्स नौन रेकगनाईज्ट कॉलेजिस और युनिवर्सिटीज माथी लोग करी रहा छे तेमने AIBE यानी कि All India बार एक्जामिनिशन आपवा देवा मां नहीं आवे अन्य तेव एडवोकेट नहीं बनी सके मित्रो आप पांच कॉलेजिस अने गया वर्षे अमदावाद सिटी नी साथ कॉलेजिस द्वारा गुजरात हाई कोट मां पेटिशन करवा मां आवी हती कि ते ग्रांटिन एड लो कॉलेजिस छे अने कॉलेजिस मां फेकल्टीज नथी अने त्यार बाद मात्र एकज डिवीजन मां फेकल्टीज आपवा मां आवी हती मित्रो गुजरात मां बदेज युनिवर्षिटीज मां डायरेक कॉलेजिस मां एडमिशन नथी थातु ज्यारे युनिवर्षिटी सेंट्रलाइजड सिस्टम ती डिक करवा मां आवे थि अनने मित्रों युनिवर्सिटी प्रमाणे एक डिवीजन मां 120 स्टूडेंट होए थि अनने त्यम्ना द्वारा एद्मीशन बे डिवीजन प्रमाणे एलेकि बसों इटिवीजन मा चार कोर फेकलटी जोगे अंजे प्रमाने जोवा जाये तो बसो कालेज स्टूडेंट्स माते टोटल 16 फेकलटीज होवी जोगे और मित्रों गावर्मेंट छेला 10 वर्सति आतली फेकल्टीज प्रोवाइड नथी करी रही अन्य येनक अन्य काण्ये जो क्वा द्वार्मेंट द्वारा फैकल्टी प्रोवाइड नथी करवा मावी रही तो मित्रो लास्ट यर अम्धावाद सिती नी साथ कोलेट ग्रांटें अपवा मावी यथी अन्ने फैकल्टी नी मांग करवा मावी यी त्यारे गुजरात सरकार वति गुजरात ना एड़ोकेट ज आपवा माटे रेडी छे जे मात्रा एकज डिवीजन एटलेके 60 सुड़न माटे छे हावे आ पची गवर्मेंट द्वारा चार फेकल्टीज प्रोवाइड करवाम आवी अने बार काउंचिल ओफ इंडिया द्वारा बे हजार तेवीस चौविस्त ना एकेडमिक येर माटे आ कॉलेजिस ने टेंपरारी रेकगनिशन आपवाम आवी ओतु अने जैनल टम एक जुलाई ब्याईदार 24 ना रोध पूरू थासे अने हवे जे अरजी करवाम आवी छे ए बदे कॉलेजिस अमदावाद सिटी नी बहार नी कॉलेजिस छे जेमके राजकोट, सूरत, बरोडा भावनगर, एक्सेट्रा अने आ बदेज कॉलेजिस रेकगनाईज न थी, साथ कॉलेजिस द्वारा वेकेशन बेच मा अरजी करवाम आवी यती अने बाकी नी या पांच कॉलेजिस द्वारा हमना अरजी करवाम आवी छे अने बाकी नी कॉलेजिस अवे अरजी करचे, एम टोटल ट्वेंटी एट कॉलेजिस छे अने मिस्टर सुधी नानावती एम पड़ कहिऊ कि आप बदीज कॉलेजिस पासे 2004 थी रेकनिशन नथी अन आप बदी कॉलेजिस नी साथे साथे सर एल एसा लो कॉलेज जे 1927 मा सुझु करवा मा आविये थी एपर रेकनाइज़ इंस् पॉल इंडिया बार एग्जामिनेशन आपवा मा नहीं मले अने एम नो तो जीवन अने त्रण वरस नी लोन श्टडी खराब थाई जशे ने में तो सुप्रेम कोर्ट वारा ब्याजार तेवी ना जज्जमेंट मा एवू कहवा माविवू कि आनी इफेक्ट प्रोस्पेक् अबुरारी ब्याजार तेविस पछी जे लोकोना एडमिशन थाया हाशे और एंस्टिटूट रेकनाइजड नहीं होए तो ए स्टूडन्स ने बार काउंसल ने एग्जाम आपवा माटे नहीं मले एटले मित्रो जे लोकोना जुन जुलाई ब्याजार तेविस मा एडमिश मित्रो बार काउंसल ओफ इंडिया कहे चे जो कोई पड़ कॉलेजिस रेकनाइजड नहीं होए और स्टूडन्स ने एडमिट करशे तो तो स्टूडन्स ओल इंडिया बार एग्जामिनेशन आपवा माटे एलिजीबल नहीं गणाए और एमने एग्जाम आपवा नहीं मले जारे यूनिवर्सिटीज कहे चे कि तमें अमारी साथे एफिलियेटेड छो तो स्टूडन्स ने कॉलेजिस एलोट अमें करशू अने गवर्मेंट कहे चे कि कॉलेजिस ने फेकल्टीज अमें प्रोवाइड करशू तो मित्रो आमां कॉलेजिस क्या जाए तेमकि आमांती क पिकलेर करी दो कि तम्हें नॉन रेकोगनाइज्ट कॉलेजिस में एडमिशन लई रहा छो अने त्या तम्हें एड़ोगेट नहीं बनी सको भले पच्छी तम्हें युनिवर्सिटी में टॉप करी वह से फर्स्ट क्लास आयो से गोल्ड मेडल मले वह से तमने पर जो तम्हार साथ हाईकोट नी वेकेशन बैच मां जे साथ कॉलेजिस द्वारा पिटिशन करवा मां आवी छे एमां गवर्मेंट द्वारा एफिडेविट करवा मां आवी छे जे एमां एक डिवीजन एटले के 60 सुडेट्स मांटे फेकल्टीज प्रोवाइड करवा मांटे रेडी थे मित्रो 24 मेना ओडर मां युनिवर्सिटीज द्वारा एफिडेविट करवा मां आवी छे एक पिटिशनर कॉलेजिस ग्रांटीन एड लो कॉलेजिस छे अने एमां पूर्ती फेकल्टीज नती त्याथी स्टूडेंट्स ना इंटरस्ट ने ध्यान मां राखता आ कॉलेजिस मां स्टूडेंट्स एलोड करवा मां नहीं आवे त्यार बाद 25 मेना रोज गुज़रात सरकार द्वारा एफिडेविट फाइल करवा मां आवी कि गुज़रात नी बदीज लॉए उनिवर्सिटीज दारा करवा मां आवता एड्मिसन नी प्रोसेस चेंज करवा मां आवी अने हवे थी GCAS येटले के गुजिरात कौमन एडमिशन सर्विस नामना पोर्टल पर थी एडमिशन करवामा आव से गया वकट सुधी Centralized Admission System हती जमा दरेक युनिवर्सीटीज द्वारा त्यमनी Affiliated Colleges माटे एडमिशन करवामा आवतू आ वक्रती ज आ पोर्टल द्वारा दरेक युनिवर्सिटी ज साथे हाशे जैमा थी युनिवर्सिटी नी चोईस करवा मा आवशे और त्यम नी अफिलियेटेड कॉलेजिस नी चोईस थाशे पची त्यमना प्मेरिट पर थी एडमिशन थाशे जैमा एक सेंट्रलाइजड एडमिशन अने बे दी सेंट्रलाइजड एडमिशन सेंट्रलाइजड एडमिशन मा जोईए जैमा सेंट्रलाइजड एडमिशन मा स्टूडेंट्स नो डेटा जी सेंट्रलाइजड द्वारा कलेक करवा मा आवशे अने concerned university ने send करवा मा आवशी अने पछी students ने different colleges choice करवानू option आपवा मा आवशी अने पछी merit list colleges द्वारा prepare करवा मा आवशी अवे जो ये B. Decentralized admission जैमा G.C.A.S. द्वारा students नो data collect करवा मा आवशी अने पछी ते data concerned colleges ने forward करवा मा आवशी अने पछी colleges merit list तैयार करशे अने state government नो students ने colleges के university एलोड करवा मा कोई रोल नथी अने government universities ने admission process अमेंड करवा मा आवी चे अने 2024 पछी एकेडमिक एर्थी लागू पडशे हवे students द्वारा GC.A.S. पोर्टल पर registration करवा मा आवशे अने त्यार बाद ए data GC.A.S. द्वारा concerned universities ने forward करवा मा आवशे अने universities द्वारा concerned colleges students ने एलोड करवा मा आवशे जैमा एक वेरी रहीच करवा मा आवी चे तैके जे colleges बार काउंचल अफ इंडिया द्वारा recognized नथी करवा मा आवी एमनु नाम पोर्टल पर क्या मा आवे चे अने त्यारे गुजरात सरकार द्वारा एफिडेविट फाइल करवा ने कहवा मा आवी चे के non recognized colleges ने नाम concerned universities द्वारा पोर्टल पर मुकवा मा आवे चे अने त्याथी high court द्वारा ज्या सुधी आ मेटर स्वाल ना थाए नामज न थी अने एमा admission hold पर राखवा मा आवेल चे court द्वारा पूछवा मा आवे चे तो मिस्टर सुधी नाना वाटे कहई हूँ कि मिस्टर मनन साह ए colleges नों inspection करवा माटे ready चे जारे colleges ने faculties मली जाये त्यारे त्यासी government द्वारा undertaking आपवा मा आवे चे त्यामना द्वारा एक division माटे faculties provide करवा मा आवे चे अन्य अत्यारे vacation बेच द्वारा एवो interim order आपवा मा आवे चे कि जा सुधी आ प्रोसेस पूरी ना थाए त्या सुधी admission जे चे ये hold पर राखवा मा आवे चे अन्य जैन्य नेक्स्ट डेट वीश जून छे मिश्टर सुधी नावाट ये कहिऊ कि एड्मिशन स्टार्ट त्यारे थाशे जैरे बार काउंसल अफ इंडिया कहिए कि इस अकेडमीक येर 20, 24, 25 माटे त्यों कॉलेचिस ते टेंप्राली रेकिनिशन आपे चे मिश्ट्री शुधर नावते कहिऊ कि गवर्मेट द्वारा फेकल्टीज प्रोवाइड करवामा टाइम लाग से पन एस फार एस लो स्टूडेंट्स इस कंसर्ण टर्म फस्ट जुलाई शुधिबा शुरू करिदेवामा आवू जोईए लास्ट इयर जी टेंप्राली रेकिनिशन आपवामा आवी होतु बार काउंसिल ओफ इंडिया द्वारा तेम छता हजू शुधि प्रिंसिपल पन अपोइंट करवामा नथी आवया हवे गमर्मन डावरा जल्दी शुरू थाई सके मित्रो जारे एड्मिशन करवामा आवे छे ए पॉइंट जोवामा आवे छे कि कॉलेजेस रेकिनाइजट छे के न थी बाकी तो जारे थाउजंड्स ओफ स्टूडर्स नू टर्म पूरू थासे त्यारे तेमने खबर पड़ से कि तेओं एड़ो अने पंदर जुन पहला मिस्टर मनन साहा ने रिपोर्ट सेब्मिंट करवानू कहवामा आवे छे अने आब अधिच कॉलेजेस नी अर्जीनी नेक्स्ट डेट वीस जून राकवामा आवी छे तो मित्रो एड्मिशन क्यारे सुरू थासे त्याने जानकारी तमने वीस जून नबल्दा